Love Infinite में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए बात करते हैं कि आज के दिन आप ये सोच रहे हैं कि मेरे साथ मेरी रिलेशनशिप में इस तरह से ये क्या ऑन ऑफ की सिचुएशन चल रही है, या देखते हैं कि कभी आते हैं कभी बहुत अच्छे से बात करते हैं, ऐसा क्यों हो रहा है? What is really going on? क्या आप जानना चाहते हैं? सच में जानना चाहते हैं तो फिर रीडिंग शुरू करते हैं। तो चुनते हैं तीन में से किसी एक को। First one is red stone, second one is black stone and third one is white beautiful selenite stone. इन तीनों में से किसी एक को चुनें और देख लेते हैं आज के दिन कि थोड़ा सा मेडिटेट करें और सोचें कि हाँ, मुझे इस टाइम कौन सी, कौन सा स्टोन रेजोनेट कर रहा है ताकि मैं आगे बढ़ सकूं। एक गहरी सांस लें और सोचें कि इस टाइम आपके रिलेशनशिप में क्या चल रहा है और साथ ही साथ क्या गाइडेंस आ रही है आपके लिए, वो देख लेते हैं। Thank you. Hello and welcome again beautiful souls. अगर आपने इसको चुना है तो देख लेते हैं कि आपकी सिचुएशन क्या है, क्या आपके लिए गाइडेंस आ रही है, एंजल्स आपसे क्या कहना चाह रहे हैं और क्या ऐसी बातें हैं, हम्म, क्या ऐसी बातें हैं जो आप दोनों के बीच में हुई हैं और सही गाइडेंस आपके लिए क्या आ सकती है। आपके पर्सन आपके लिए क्या सोच रहे हैं, बहुत सारी बातें हैं, देख लेते हैं। One more, hmm, five of wands. Five of wands, कोई ना कोई स्टकनेस आपकी लाइफ में है। चाहे आप ये इस तरह से सोचें कि आपके जो चक्रा हीलिंग वगैरह आप कर रहे हैं वो ठीक नहीं है, या कुछ भी इस तरह से कि आपने एक दूसरे से बात की थी वो प्रॉपर ढंग से नहीं हुई, इस तरह से आप दोनों के बीच में बात ठीक तरीके से नहीं हुई और बात बनते बनते बिगड़ गई, कुछ ऐसा ही हुआ है। और इसी वजह से आप बिल्कुल ही हैंगमैन की तरह पूरी तरह से उल्टे लटके पड़े हैं, नहीं समझ में आ रहा है। आपके पर्सन का भी यही हाल है, वो भी पूरी तरीके से अवेकन्ड हैं, बट पैसे के पीछे अभी भाग रहे हैं, कुछ ऐसा दिख रहा है। Four of cups, four of cups मतलब अभी उन्हें वो चीज़ नहीं समझ में आ रही जो आप समझाना चाह रहे हैं। एक निकालना था, दो आ गए देखिए। लेकिन यानी कि हाँ, बहुत सी तब समस्याएँ हैं, बहुत सारी तकलीफ़ें हैं और स्वॉर्ड्स की तकलीफ़ें, स्वॉर्ड्स की कार्ड्स यही बताता है कि तकलीफ़ें बहुत हैं, लेकिन एंजल्स यही कह रहे हैं कि आगे कोई समस्या नहीं आएगी, ये सब कुछ बिल्कुल अच्छी तरीके से चलता जाएगा अगर आप अच्छी तरीके से अपने आप को हील करें तो।
उन्होंने आपसे बहुत सी बातें कही हैं, कुछ गलत शब्द का भी यूज़ किया है, तो देख लेते हैं कि आपके लिए गाइडेंस क्या आ रही है। तो सिचुएशन रियली यही हुई है कि आप लोग बात नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन कोई बात नहीं, बात ज़रूर होगी क्योंकि एस ऑफ स्वॉर्ड्स कम्युनिकेशन के लिए ही इशारा कर रहा है। Paul the Venetian, experience grace, यहाँ पर beautiful card, one more, Shri Krishna. यहाँ पर आपके लिए गाइडेंस यही आ रही है आज के दिन के लिए। Share your gifts with grace, waves of inspiration and love are coming to you. यहाँ इनके दिल के पास देखिए, हार्ट चक्र के पास वैसे भी ग्रीन कलर का कोट पहना हुआ है और रेड रोज़ है यहाँ पर। तो ये कार्ड यही शो करता है कि आप अपने दिल के दरवाजे खोलिए अपने पर्सन के लिए जो कि पूरी तरीके से अभी अवेकन नहीं है, आपसे बात नहीं कर रहे हैं, लड़ाई झगड़ा करके चले गए हैं, कुछ इस तरह की बात आप दोनों के बीच में हुई है। नेक्स्ट कार्ड है कृष्णा डिवोशन का। डिवोशन इस तरह से कि ईश्वर की तो भक्ति करनी ही करनी है, अगर आप करते हैं तो अच्छी बात है, किसी भी धर्म से हों तो भी आपके अपने इष्ट देवता सबके अपने होते ही हैं, अपने एंजल्स, अपना स्पिरिट गाइड सबका अपना होता ही है। तो आपने यही बता रहे हैं आपके लिए कि आपको स्पिरिट गाइड्स आपके हैं जो कि आगे बढ़ रहे हैं, आपको बढ़ाने में सहायता कर रहे हैं। आपकी जो कमिटमेंट हुई है अपने पर्सन से, वो कमिटमेंट पूरी तरीके से आपको फ्रूटफुल होने वाली है। यू आर लव्ड अनकंडीशनली, यहाँ पर इस तरह से बात आ रही है, तो किसी भी तरह से घबराने की ज़रूरत है ही नहीं। बहुत कुछ अच्छा आपकी लाइफ में होने वाला है, सो डोंट वरी, आगे बिल्कुल बहुत अच्छा टाइम आगे है। तो इसलिए अभी जो भी सिचुएशन है, जिन्होंने भी रेड स्टोन चुना है, सिचुएशन चाहे कुछ भी हो, अभी वो बात नहीं कर रहे हैं, आपकी बात को समझ नहीं रहे हैं, आपने बहुत कुछ समझाने की कोशिश की है लेकिन नहीं हो रहा है, लेकिन ब्लेसिंग आपको देखिए ना कितनी अच्छी सारी मिल रही है। तो अपने दिल का ध्यान रखें, अपना ध्यान रखें और अपनों का ध्यान रखें। Thank you so much for watching. Hello, hi, नमस्ते वंस अगेन, एक बार फिर से आपकी, आपका इस चैनल में स्वागत है। जिन्होंने भी ब्लैक को चुना है, आपकी सिचुएशन किस तरह की है और आपके पर्सन की क्या सिचुएशन है, ये इसी तरह से दिखाई दे रही है कि द टावर मोमेंट इस तरह से, अ, टावर कार्ड ये आया है कि फाइनेंशियली एंड साइकोलॉजिकली बिल्कुल ही ड्रेन हो चुके हैं आप। आप दोनों का ही सिचुएशन ऐसा ही दिखाई दे रहा है। टेन ऑफ स्वॉर्ड्स, आप दोनों ही बहुत ज़्यादा बर्डन ले रहे हैं अपनी लाइफ में।
बर्डन किस लिए ले रहे हैं? फोर ऑफ सॉर्ड्स आ रहा है, बहुत ज़्यादा ही बर्डन है। आपके पर्सन भी बहुत पेन में है, बहुत सफरिंग में है। आपके पास कुछ ज़्यादा ही काम है और इनके पास भी कम नहीं है। बैलेंस बनाने की कोशिश करनी होगी आपको। बेसिकली यही कार्ड्स यही शो कर रहे हैं। और आप दोनों के बीच में यही हुआ कि कोई ना कोई ऐसी बात हुई किसी बड़े पर्सन के कारण, हो सकता है कोई मेल पर्सन है जिनकी वजह से कोई बात बिगड़ गई है। एरीज, लियो, सेजिटेरियस आप हो सकते हैं, फायर साइन दिखाई दे रहा है। और साथ में ऐसा भी हो सकता है कि आपके पर्सन एयर साइन के हों, तो यहाँ पर ये साइन दिखाई दे रहे हैं। बाकी ये भी बात आ रही है कि इतना ज़्यादा बर्डन आप दोनों की लाइफ में है जो कि संभाले नहीं संभल रहा है। बहुत सारी दिक्कतें का सामना आपने किया है, चाहे वो फैमिली मैटर हो, चाहे वो किसी भी फाइनेंस के रूप में हो, लेकिन थक चुके हैं अब आप इतने ज़्यादा काम करके, दूसरों को अटेंड कर करके। लेकिन अब आप चाहते हैं कि मेरी ज़िंदगी अच्छी चले, सुख में चले। लेकिन यहाँ ये अगर आपके लवर जो हैं बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन एंजल्स आपको यही कह रहे हैं कि ठीक है, बात तो करनी ही पड़ेगी इनको, कैसे नहीं करेंगे। तो <laughs> आप घबराइए मत, थ्री ऑफ वांड्स यहाँ पर आ ही रहा है। आप अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ते रहिए। किसी भी तरह की परेशानी हो तो आप अपने एंजल से बात कर सकते हैं। Again swords, nine of swords, यहाँ पर एक बार फिर से यहाँ पर स्वॉर्ड्स आया है। ये स्वॉर्ड्स यही बताते हैं कि आप दोनों की तकलीफ़ कम नहीं है, दोनों ही बराबर मात्रा में काम में लगे हुए हैं, बिजी हैं। एक तो पैसे की प्रॉब्लम है, या तो जॉब हट गई थी दोनों की, या जॉब में फिर से फाइनेंशियली स्टेबल होने की सोच रहे हैं। कोई बिजनेस खोला है आपने, वो डूब रहा था, वो उसको फिर से संभालने में लगे हुए हैं। या फिर आप दोनों का जो रिलेशनशिप है किसी पर्सन से, कोई मेल पर्सन से, वो बड़े हो सकते हैं आपसे, आप दोनों से ही। तो इस तरह से प्रॉब्लम दिखाई दे रही हैं कि जिनकी वजह से आप दोनों के रिश्ते में दरार आई है, जिन्होंने कुछ कहा है किसी के ख़िलाफ़ या आपके ख़िलाफ़ उन बड़े पर्सन ने, मेल पर्सन ने आपके ख़िलाफ़ कोई र्यूमर फैलाया है, जिस वजह से आपके पर्सन आपसे बात करना पसंद नहीं कर रहे हैं, लेकिन करेंगे ज़रूर। टू ऑफ कप्स यही बताते हैं कि आपकी लाइफ में रुकावटें थोड़ी सी हैं, लेकिन इतनी भी ज़्यादा नहीं है। ठीक है, बर्डन है। तो ये लास्ट कार्ड कितना अंत भला तो हो भला वाली बात है ना। टू ऑफ कप्स, आगे सब कुछ अच्छा है, आगे आपकी लाइफ में सब कुछ बहुत अच्छा है। एंजल्स आपको क्या कहने वाले हैं, क्या गाइडेंस देने वाले हैं। Beautiful magic manifesting and humanity and benevolence, यानी कि यहाँ पर यही बात आ रही है कि दोनों ही फीमेल एनर्जी हैं और आप दोनों की एनर्जी बहुत ही अच्छी हायर सेल्फ में आ रही है। आपके सपने, आपके विजन्स, आपके गोल्स बिल्कुल नई तरीके से आगे बढ़ रहे हैं, रियलिटी की तरफ बढ़ने के लिए हैं। आपको ब्लेसिंग के साथ साथ गाइडेंस यही आ रही है। अगर इस तरह से अगर आप चुपचाप हैं और आप सिर्फ और सिर्फ अपने पर्सन की वेट कर रहे हैं तो यहाँ पर ये बात, यही बात आती है कि स्टे फोकस्ड। यहाँ पर यही बोला जा रहा है कि स्टे फोकस्ड, क्योंकि यह थर्ड आई का और थ्रोट चक्र का भी साइन दिख रहा है, या हार्ट चक्र का साइन दिख रहा है। मेरे कहने का मतलब है अपने दिल, दिमाग और अपनी विजन को, जो कहते हैं ना पर्सपेक्टिव, अपना दृष्टिकोण, उसको इतना अच्छा बना के रखिए कि दूसरे कहें कि वाह वाह क्या बात है, ये बिल्कुल ही अलग तरीके से जी रहे हो, अलग ही तरीके से काम कर रहे हो, ऐसा उन दूसरों को भी प्रतीत हो। प्रतीत ही नहीं बल्कि ये भी आपको लगना चाहिए कि हाँ मैं कुछ नया कर रहा हूँ, क्योंकि जो एंसेस्ट्रल पैटर्न होता है ना उसको तोड़ने में बहुत मुश्किलें होती हैं। तो यहाँ पर आपके लिए यही ब्लेसिंग के साथ गाइडेंस आ रही है कि stay calm, trust the good in yourself and others. अपने अंदर की जो अच्छाई और सच्चाई है ना उस पर विश्वास करें। कभी ये ना सोचें कि मैंने तो सबके लिए अच्छा किया और दूसरे मेरे लिए गलत ही करते हैं। तो यहाँ पर यही बात है कि आपकी अगर एनर्जी बहुत अच्छी है और आप दूसरों की हील कर पाते हैं, दूसरों, दूसरे लोग आ रहे हैं आपके पास अपनी पर्सनल प्रॉब्लम लेकर और आप सोच रहे हैं ये क्या हो रहा है अचानक से, तो इट मीन्स ज़रूरी नहीं है कि आप अपने लवर को ही ढूंढते रहें, अपने Soulmate को ढूंढते रहें, अपने ट्विन फ्लेम को ढूंढते रहें। आपके लिए ये रीडिंग है, आप सभी के लिए आज के लिए, कि आप सिर्फ अपने ऊपर फोकस करें, आपके अंदर क्या रोशनी है उसको पहचानें। See the light in the world. आपके अंदर जो हार्ट में जो लाइट है, जो रोशनी है, जो आप दूसरों को हील कर सकते हैं, वो वाली जो पावर है आपके पास, उसको दुनिया में देने के लिए आप आगे बढ़ें। देखिए परेशानी और ये सब किसके पास नहीं है, जो बहुत बड़े अरबपति खरबपति हैं उनके पास भी परेशानियां हैं, तो सबकी परेशानियां लेकिन अलग-अलग हैं, हैं परेशान सभी, लेकिन परेशानी के जहाँ परेशानी है वहाँ सॉल्यूशन भी तो है ना। तो जितना हो सके सॉल्यूशन की तरफ ध्यान दें बजाय कि परेशानी पे अड़े रहने के। तो यहाँ पर यही आ रहा है कि टू ऑफ कप्स रीयूनियन तो बिल्कुल संभव है, Soulmate के लिए भी बहुत अच्छा है, ट्विन फ्लेम के लिए भी कनेक्शन बहुत अच्छा है। एक दूसरे से आप दोनों ज़रूर मिलेंगे और बहुत ही अच्छी तरीके से आप दोनों बातें करेंगे और प्रॉब्लम की सॉल्यूशन निकालेंगे। Thank you so much. यही सब कुछ आपके लाइफ में चल रहा है ना, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताइएगा। Thank you so much and all the best. Hello, hi, welcome. Hello, hi, welcome again कि आपने ये सेलेनाइन का पीस स्टोन को चुना है जो कि बिल्कुल प्योर वाइट है। अब देख लेते हैं कि ये आपके लिए क्या ब्लेसिंग्स के साथ गाइडेंस लेकर आ रहे हैं, आपकी सिचुएशन क्या है ये देख लेते हैं। What is going on really, इस टाइम अभी आपकी लाइफ में क्या चल रहा है, एंजल्स प्लीज़ बताएं क्या सिचुएशन है और किस तरह से सुधारी जा सकती है।
ओ डेविल, डेविल तो है, डेविल आपकी लाइफ में है और आपकी लाइफ में बने रहेंगे। ये डेविल कौन हो सकते हैं? आपके ही पर्सन। क्या हो सकता है कि Soulmate भी हो सकते हैं, ट्विन फ्लेम भी हो सकते हैं, जिन्हें आप हो सकता है डेविल पुकारते हो, या आपके ही डीएम या फिर Soulmate या फिर आपके लवर्स अपने आप को कहते हो yes I am the devil person, I am devil with my angel. <laughs> कुछ ऐसा कहते हैं क्या? क्योंकि आपको एंजल मानते होंगे और, और आपको एंजल मानते होंगे और ख़ुद को डेविल। तो ऐसा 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 यहाँ पर दिखाई दे रहा है और वो यही बता रहे हैं कार्ड्स भी कि ये आपकी लाइफ में हैं और हमेशा बने रहेंगे ये डेविल। अब ये डेविल आपके प्यार भरे शब्द से भी कहा जा सकता है और इस तरह से भी कहा जा सकता है कि हो सकता है कि समथिंग कोई बुरा आदमी, कोई बुरा पर्सन आपकी लाइफ में है जो ठीक नहीं है, जो ठीक नहीं है, जो आप दोनों के रिश्ते के लिए ऑब्स्टिकल क्रिएट कर रहा है। नाइट ऑफ कप्स, यहाँ आपके पर्सन जो है प्यार से खड़े हुए हैं, ये सोच रहे हैं कि ठीक है कब आओगी तो फिर मैं उस तरह से वेट करूँ। वो वेट कर रहे हैं और आपके अंदर हो सकता है कुछ गड़बड़ है अंदर, यानी कि हो सकता है कि कोई ब्लैक मैजिक समथिंग कुछ किया हुआ है जिस वजह से आप बहुत ज़्यादा बर्डन फील करती हैं और ये लगता है कि इनके पास जाना तो है लेकिन कैसे जाऊँ। जजमेंट कार्ड यही शो करता है कि जाना भी है तो जाओगी ज़रूर। और सेवन ऑफ कप्स, बहुत सारे ऑप्शंस भी आपके आ रहे हो सकता है आप अनमैरिड हों और आपको बहुत सारे शादी के रिश्ते आ रहे हों, इस तरह की बातें आ रही हों। उन्होंने कहा हो कि मैं आऊँगा, मैं तुम्हारा वेट करूँगा, लेकिन आप हैं कि कहीं और बिज़ी हैं, फंसी हुई हैं, आपको शादी के बहुत ज़्यादा ही रिश्ते आ रहे हैं ऐसा दिख रहा है और आपको इनके पास भी जाना है लेकिन सही मायने में आप जा नहीं पा रही हैं। थ्री ऑफ कप्स यानी कि सेलिब्रेशन का टाइम है। टेन ऑफ वांड्स, बहुत ज़्यादा बर्डन लाइफ में है हर तरह से, चाहे वो फैमिली मैटर हो, चाहे कोई भी किसी भी तरह का मैटर हो, या वर्क प्लेस में आप बहुत ज़्यादा काम करती हो इस तरह का हो, इस तरह की बातें बहुत सारी आपकी लाइफ में चल ही रही हैं। नाइट ऑफ सॉर्ड्स, देखिए यहाँ ये जो डेविल कार्ड है फर्स्ट आया है, लेकिन बाकी सभी कार्ड काफ़ी अच्छे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है गलत। बाकी यह है कि knight of cups and knight of swords यही बता रहे हैं कि आपके पर्सन आपसे एज में छोटे हैं, वेट कर रहे हैं आपका, चाहते हैं आपको, प्लस आपको देख भी रहे हैं। देखना इन द सेंस आपको सोशल मीडिया पे आप हैं क्या? अगर सोशल मीडिया पे आप हैं तो आपको ज़रूर से ज़रूर स्टॉक करते होंगे कि क्या कर रही हो, क्या हेयर स्टाइल है, क्या कैसे फेस बना रही हो, क्यों फ़ोटो डाल रही हो, क्या है। और बाद में आके सारी खबर लेंगे वो आपसे। <laughs> थोड़ा सा इस तरह का भी नेचर है इनका कि ये आपसे कुछ भी आके बोल दें, कुछ भी नाराज़गी दिखा दें, अपने ही मन की चलाएं, ऐसा भी हो सकता है। या फिर आप इस तरह से बिहेव करती हैं इनसे, आपका तो ऐसा लग नहीं रहा है लेकिन आपका ऐसा दिख रहा है कि द डेविल कार्ड आपके बीच में कोई ना कोई ऐसा पर्सन है जिससे कि आप घबरा रही हैं, तकलीफ़ में हैं, कोई एक थर्ड पार्टी मतलब आपके साथ आ गई है और वो ये वेट कर रहे हैं कि ठीक है थर्ड पार्टी से निपट लो, उससे अलग हो जाओ, थोड़ा टाइम ले लो, फिर मैं तो हूँ ही, मैं तो यहाँ पर वेट कर ही रहा हूँ। ऐसे हैं आपके पर्सन, ऐसा दिखाई दे रहा है। गाइडेंस में आपके लिए आ रहा है इनर स्ट्रेंथ, इनर स्ट्रेंथ आपके, ओ वाओ, खुतमी, क्लॉक ऑफ विजडम आपके लिए ये आ रहा है कि आप अपनी स्ट्रेंथ को पहचाने रखिए। आपके अंदर जो ताकत है, ओ, ओ आपके अंदर जो ताकत है उसे पहचान के रखिए। आपके अंदर क्या ताकत है, क्या इंटरेस्ट है, क्या आपका हॉबीज़ है, क्या आप अपने आप में पूर्ण महसूस करती हैं, होलनेस में महसूस कर पा रही हैं, क्या अपने आप को रिकॉग्नाइज़ कर पा रही हैं, क्या आपके अंदर पावर है इस तरह की कि आप अपने आप को समझ सकें। अगर है तो इसको समझने की कोशिश कीजिए। फायर साइन आप हो सकती हैं या आपके पर्सन फायर साइन के हो सकते हैं। You really know the answer you seek. Actually आपके अंदर ही वो आंसर है जो आप ढूंढना चाह रहे हैं। मिर्कबा का भी साइन है ये, मिर्कबा मतलब मिर्कबा मेडिटेशन का है। और इधर ऊपर ओम भी है, यहाँ देख रहे हैं आप, ओम का भी साइन है और ये बता रहे हैं कि आप अपने आप में पूर्ण है, संपूर्ण है। और पीछे स्नेक भी बना हुआ है, प्लस ट्रायंगल्स भी हैं। ये सभी कुछ ये दर्शाते हैं कि यिन और यांग की एनर्जीज़ को आपको बैलेंस करना चाहिए। हार्ट एंड सेक्रल चक्रा दोनों ही चक्रास के ऊपर भी बात आ रही है। ट्रस्ट व्हाट यू नो, आप जो जानते हैं बस उस पर ट्रस्ट रखें। ट्रस्ट रखें कि हाँ आपके लिए जो ज़िंदगी है वो बिल्कुल सही चल रही है, आपको परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आपको बस इतना ही सोचना है कि मैं कौन हूँ, मुझे क्या करना है, अभी मेरे साथ, मेरे पास जो ये डेविल का कार्ड आया है, क्या ऐसी कोई एनर्जी मेरे आसपास है? अगर है तो उसको आपको सुधारना होगा। अगर नहीं सुधार पा रहे हैं तो आप अपने आर्क एंजल से, माइकल से, या कोई भी आपके एंजल्स हैं या स्पिरिट गाइड्स हैं, इष्ट देवता हैं, उनसे आपको पूछना होगा, समझना होगा। आपके पर्सन आपके लिए वेट कर रहे हैं, बस आपको ही थोड़ा सा स्टेप उठाना है। इस बर्डन से बाहर निकलिए। हो सकता है कि आप Karmic रिलेशनशिप में फंसे हुए हों, उस उस इस तरह के बर्डन से बाहर निकलिए। आपको ही ये स्टेप उठाना होगा। इसके लिए आपके पर्सन बिल्कुल रेडी हैं, आपके लिए ही तैयार हैं। So thank you so much. असल में यही सब कुछ चल रहा है ना, मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स में लिखकर, और आगे किस टॉपिक पर टैरो कार्ड रीडिंग बना सकते हैं वो भी बताइए। और ट्विन फ्लेम जर्नी पर अगर आप जानना चाहते हैं कुछ और कोई ऐसा क्वेश्चन जो इधर उधर सब जगह से नहीं मिल रहा है या क्लियर नहीं हो पा रहा है, तो वहाँ ये क्वेश्चन आप मुझसे पूछ सकते हैं। मेरा आंसर अगर छोटा सा होगा तो मैं कमेंट बॉक्स में लिख के बता दूंगी, अदरवाइज़ वीडियो ज़रूर बना के बताऊंगी। Thank you so much and wish you all the best. Bye bye.